fyers demat account आपसे कितना brokerage charges चार्ज करता है, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। देखिए, आज इस वीडियो में आपको ब्रोकरेज कैलकुलेट करके आपके सामने रखूंगा, जिससे कि आपको एक अच्छा डीमैट सेलेक्ट करने में मदद मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि fyers demat account आपसे कितना brokerage charges चार्ज करता है, कौन कौन से सेक्टर में कितना चार्जेस आपसे चार्ज करता है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप fyers के थ्रू इक्विटी के अंदर यहाँ पे ट्रेड करते हैं तो उसमें आपको कितना चार्जेस देना पड़ेगा। हम यहाँ पे exchange N S E select कर लेते हैं, नीचे बाइंग प्राइस डाल देते हैं। बाइंग प्राइस मान लीजिए आप हज़ार रुपये से कोई प्राइस में यहाँ पे शेयर बाई कर रहे हो और एक हज़ार पाँच सौ में उसको सेल कर रहे हो। हमने बाइंग प्राइस और सेलिंग प्राइस डाल दी। क्वांटिटी हम यहाँ पे सौ क्वांटिटी रख देते हैं, देखते हैं सौ क्वांटिटी का कितना चार्जेस बनता है। उसके ऊपर यहाँ पे नीचे देख सकते हो fyers charges यहाँ पे जीरो है, आपसे fyers किसी भी तरह का brokerage charges चार्ज नहीं करता इक्विटी डिलीवरी के अंदर अगर आप ट्रेड करते हो तो। यहाँ पे टर्नओवर देख सकते हो, इतना टर्नओवर बैठ रहा है, टोटल टर्नओवर दो लाख पचास हज़ार बैठ रहा है, जो कि बाई और सेल का है, ठीक है। उसके बाद में नीचे ब्रोकरेज की बात करें तो ब्रोकरेज आपसे चार्ज नहीं किया जाएगा। एक्सचेंज ट्रांजेक्शन आपसे आठ रुपये कुछ समथिंग चार्ज किया जा रहा है। बाकी जी एस टी तो लगेगा ही, जी एस टी ये गवर्नमेंट के चार्जेस है वन पॉइंट फोर नाइन। बाकी एस टी टी चार्जेस जो भी गवर्नमेंट के चार्जेस है टू फिफ्टी रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे। सेबी के जो चार्जेस है वो zero point two five rupees आपको देने पड़ेंगे। स्टेप डेप्टी चार्जेस आपको यहाँ पे देख सकते हो पंद्रह रुपये देने पड़ेंगे। उसके बाद में यहाँ पे जो भी टोटल चार्जेस मिला करके बनते हैं वो आपको two hundred seventy five point zero four पैसा आपको देना पड़ेगा। टोटल चार्जेस आपको मिला करके जो जो टैक्स वगैरह जो भी है, गवर्नमेंट के चार्जेस है, एस टी टी चार्जेस है, जी एस टी है, वो सब मिलाकर आपको total two hundred seventy five rupees देना पड़ेगा अगर आप हंड्रेड क्वांटिटी बाई और सेल करते हो डिलीवरी के अंदर तो। उसके बाद मैं यहाँ पे इंट्राडे के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। यही सेम प्राइस में सेम क्वांटिटी अगर बाय करते हो इंट्राडे के अंदर तो आपको टोटल चार्जेस जो है वो यहाँ पे मिला करके देने पड़ेंगे ninety seven point seven four rupees, ठीक है। Ninety seven rupees and seventy four पैसे आपको यहाँ पे चार्जेस के रूप में देने पड़ेंगे अगर आप इंट्राडे करते हो तो। यहाँ पे ब्रोकरेज देख सकते हो, fyers का brokerage charges यहाँ पे इंक्लूड होगा। चालीस रुपये आपसे brokerage charges ये चार्ज करेगा, जो कि बीस रुपये बाइंग का है और बीस रुपये सेलिंग का है। तो fyers आपसे इंट्राडे के अंदर चार्जेस चार्ज करता है, जबकि डिलीवरी के अंदर आपसे brokerage charges चार्ज नहीं करता। उसके बाद में यहाँ पे मैं इक्विटी को सेलेक्ट ना करके फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में जाता हूँ। यहाँ पे मैं सेम क्वांटिटी हज़ार रुपये रखूँगा, सेलिंग प्राइस में एक हज़ार पाँच सौ रखूँगा क्वांटिटी वही मैं सौ क्वांटिटी रख लेता हूँ। फ्यूचर्स के अंदर देख सकते हो यहाँ पे fyers आपसे चार्ज कर रहा है चालीस रुपये, यानी बीस रुपये बाइंग के और बीस रुपये सेलिंग के आपसे चार्ज किए जा रहे हैं। टोटल टर्नओवर यहाँ पे बैठ रहा है। ब्रोकरेज आप देख सकते हो, मैंने पहले ही बता दिया है। बाकी टोटल चार्जेस मैं आपको बता देता हूँ। अगर सौ क्वांटिटी आप फ्यूचर्स के अंदर यहाँ पे बाय सेल करते हो तो यहाँ पे seventy five rupees and fifty two पैसा आपको देना पड़ेगा। ऑप्शंस के अंदर बात करें तो ऑप्शंस के अंदर कितना है, यहाँ पे देख सकते हो ब्रोकरेज चार्जेस आपसे ले रहा बीस रुपये बाय का, बीस रुपये सेल का आपसे brokerage charges fyers यहाँ पे चार्ज कर रहा है। उसके बाद में टोटल चार्जेस आपकी बात करें तो तीन सौ अठारह रुपये आपको चार्ज करने पड़ेंगे, आपको इनको देना ही पड़ेगा टोटल मिला करके तीन सौ अठारह। अगर फ्यूचर्स नहीं ऑप्शंस के अंदर अगर आप ट्रेड करते हो fyers demat account के थ्रू तो टोटल बाइंग और सेलिंग के ऊपर आपको तीन सौ अठारह रुपये देने पड़ेंगे अगर आप सौ क्वांटिटी बाय सेल कर देते हो fyers के अंदर, वो भी ऑप्शंस के अंदर। तो उसके बाद में यहाँ पे हम करते हैं करेंसी के ऊपर, तो करेंसी के ऊपर मैं वही सौ क्वांटिटी यहाँ पे डालूंगा और प्राइस वही रखने वाला हूँ। तो मैं हज़ार रुपये फिर से सेलेक्ट करता हूँ, सेलिंग प्राइस में एक हज़ार पाँच सौ सेलेक्ट करता हूँ। क्वांटिटी के अंदर हम यहाँ पे सौ क्वांटिटी रखेंगे। करेंसी के अंदर हम फ्यूचर्स करेंगे, करेंसी फ्यूचर्स के अंदर देख सकते हो आपको टोटल चार्जेस जो देने पड़ेंगे वो बहुत ज़्यादा है। ब्रोकरेज चार्जेस तो वही चालीस रुपये, लेकिन जो बाकी एक्सचेंज एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्जेस है, जी एस टी वगैरह है, वो काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। सेबी चार्जेस है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पे आपको काफ़ी हाई लेवल के चार्जेस देने पड़ेंगे। जैसे कि देख सकते हो four thousand six hundred ninety seven rupees point two zero पैसा आपको यहाँ पे चार्ज लगेगा। ऑप्शंस के अंदर बात करें, यही सौ क्वांटिटी, वही सेलिंग प्राइस, वही बाइंग प्राइस। तो ब्रोकरेज यहाँ पे fyers तो आपसे चालीस रुपये ले रहा है, लेकिन बाकी का जो ब्रोकरेज चार्जेस है वो काफ़ी ज़्यादा बन जाता है। तो ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे टोटल चार्जेस देख सकते हो कितना ज़्यादा चार्जेस यहाँ पे बन चुका है, एक लाख पैंतीस हज़ार दो सौ बयालीस पॉइंट टू जीरो यानी दो जीरो, यानी देख सकते हो एक लाख के आसपास का यहाँ पे चार्जेस बैठ जाता है। अगर आप बाइंग प्राइस सौ रखते हो, सेलिंग प्राइस यहाँ पे एक हज़ार पाँच सौ रखते हो और सौ क्वांटिटी ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे ट्रेड करते हो करेंसी के अंदर, तो इतना ज़्यादा चार्जेस आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। कमोडिटी की बात करें तो कमोडिटी के अंदर देख लेते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ मैं कमोडिटी के अंदर यहाँ पे एन नेशनल स्टॉक एक्सचेंज रखूँगा मैं, एक्सचेंज को ये सेलेक्ट करूँगा। बाकी गोल्ड के अंदर मान लेते हैं आप ट्रेड करते हो कमोडिटी गोल्ड के अंदर, बाइंग प्राइस यहाँ पे मैं हज़ार रुपये कंसीडर करता हूँ, सेलिंग प्राइस वही पंद्रह सौ रुपये मैं कंसीडर करता हूँ। यहाँ पे लोट यहाँ पे मैं हंड्रेड लोट कर लेता हूँ। चलिए फ्यूचर्स के अंदर बात करें तो यहाँ पे आपको किसी भी तरह के चार्जेस देने नहीं पड़ रहे हैं। सॉरी यहाँ पे I think ये हट चुका है। फिर से मैं सेलेक्ट करता हूँ गोल्ड को, बाइंग प्राइस यहाँ पे मैं हज़ार रुपये, सेलिंग प्राइस में मैं यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये।
लोट यहाँ पे मैं सौ लोट रख लेता हूँ, ये कैंसिल हो रहा है बार बार। गोल्ड हज़ार, सेलिंग प्राइस पंद्रह सौ रुपये। चलिए लोट में यहाँ पे एक ही लोट रखता हूँ, अब ट्राई करता हूँ। लेकिन यहाँ पे सेलेक्ट होने में कुछ दिक्कतें आ रही है, I think यहाँ पे कुछ दिक्कत आ रही है। तो बाकी यार मैंने ब्रोकरेज कैलकुलेट करके आपको बता दिए, आप खुद से भी इसके जो ब्रोकरेज calculator है उसको यूज़ करके खुद से भी देख सकते हो। पहले अगर आप जब भी बाय करो तो उससे पहले यहाँ पे चार्जेस देख लीजिएगा कि कितने चार्जेस आपको देने पड़ रहे हैं कौन से सेगमेंट के अंदर। जैसे कि इंट्राडे करते हो तो आपको कितना चार्जेस देना पड़ रहा है, ऑप्शंस करते हो तो कितना चार्जेस देना पड़ रहा है, वो पहले ही आप यहाँ पे क्वांटिटी वगैरह डाल करके चेक कर सकते हो। जब आप fyers का यूज़ कर रहे हो और कुछ बाय कर रहे हो उससे पहले आप चेक कर लीजिएगा चार्जेस को, तो आपको यहाँ पे पहले ही पता चल जाएगा कितना चार्जेस आपसे लिए जा रहे हैं। उस हिसाब से आप अपने ट्रेड को प्लान कर सकते हो और अपना जो ब्रोकरेज वगैरह है उसको इंक्लूड करके अपने ट्रेडिंग को थोड़ा बेहतर बना सकते हो और कुछ नहीं। बाकी यार वीडियो आपको पसंद आया होगा, नॉलेजेबल लगा होगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आपसे इसी ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोज़ में, तब तक के लिए जय हिंद।